स्टूडेंट, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल अब पढ़ेगा इंडिया में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो हम लोगों ने Bihar daroga मुख्य परीक्षा के लिए जो हम लोगों ने super fast revision series start कर रखा है, उस सीरीज में आज आगे बढ़ते हुए हम लोग देखेंगे Revision Set 09। इससे पहले आठ वीडियो जो है वो Revision Set का ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखे हैं तो जाकर प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। इसके साथ ही साथ अन्य कई भी बुक से प्रैक्टिस सेट जो है वो ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखें तो वो भी जाकर प्लेलिस्ट से देखिए, वो आपके आगामी एग्जाम के लिए काफ़ी लाभदायक साबित होगा। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। आगे के स्टार्टिंग के कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो मैथ्स के क्वेश्चंस दिए गए हैं। मैथ्स के क्वेश्चंस का जो सॉल्यूशन है और इसका पूरा पीडीएफ का जो कंप्लीट आंसर की है वो टेलीग्राम ग्रुप पर डाल दिया गया है। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने के लिए आप लोग वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं या फिर टेलीग्राम में जाकर सर्च कर सकते हैं या पढ़ेगा इंडिया, वहां जाकर आप इसका जो है वो टेलीग्राम ग्रुप या WhatsApp Group कुछ से भी दोनों का लिंक जो है वो दे दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से जाकर ज्वाइन हो सकते हैं। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। कह रहा है सबसे बड़ा हिमनद जो है वो निम्नलिखित में से कौन है? ऑप्शंस है कंचनजंगा, रुंडुन, गंगोत्री और केदारनाथ। ऑप्शंस के अकॉर्डिंग अगर देखते हैं तो भारत का जो सबसे बड़ा हिमनद होगा वो गंगोत्री होगा, जो उत्तराखंड में अवस्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C, Gangotri. Next question कह रहा है कि स्वामी सहजानंद का संबंध किससे था? तो स्वामी सहजानंद का संबंध था बिहार के किसान आंदोलनों के साथ। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, बिहार के किसान आंदोलनों के साथ। देखिए बिहार में किसान आंदोलन को संगठित और एक निर्णायक मोड़ देने के लिए का जो श्रेय है वो सहजानंद को ही जाता है। स्वामी सहजानंद के प्रयास से ही 1928 में किसान सभा, उन्नीस सौ उनतीस में प्रांतीय किसान सभा और 1936 में अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना जो है वो लखनऊ में किया गया था। स्वामी सहजानंद सरस्वती का जो जन्म है वो उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में हुआ था और एक हुंकार पर नामक एक प्रसिद्ध पत्रिका है उसका संपादन भी जो है वो स्वामी सहजानंद के द्वारा ही किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर इलेवन है, कह रहा है फोर्टी परमाणु भार वाले किसी तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ आठ दो है, इस तत्व के लिए निम्न में से कौन सा भाग जो है वो उपयुक्त नहीं है यह पूछ रहा है। यह आवर्त सारणी के समूह से संबंधित है, सही है। इसमें बीस न्यूट्रॉन होते हैं, यह भी बिल्कुल सही है। इनमें ऑक्साइड का सूत्र सी ए ओ टू होता है, ये गलत है क्योंकि इनमें ऑक्साइड का सूत्र जो होगा वो सी ए ओ होगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question है कि मनुष्य के लिए शोर की सहन सीमा करीब करीब कितनी होती है? तो मनुष्य के लिए शोर की सहन सीमा जो है वो करीब करीब पचासी डेसिबल के बराबर होती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, पचासी डेसिबल। देखिए साधारण बातचीत में जो ध्वनि की तीव्रता का स्तर होता है वो तीस से चालीस डेसिबल होता है। सोते हुए व्यक्ति को जगाने के लिए पचास डेसिबल की ध्वनि जो होती है वो पर्याप्त होती है और पंचानवे डेसिबल से अधिक ध्वनि में लगातार रहने पर व्यक्ति जो है वो बहरा हो सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, कह रहा है कलपक्कम के फास्ट ब्रीडर रिएक्टर निम्नलिखित में से कौन सा शीतलक जो है वो प्रयोग में लाया जाता है? तो कलपक्कम के फास्ट ब्रीडर रिएक्टर में द्रवित सोडियम का प्रयोग जो है वो शीतलक के रूप में किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। कलपक्कम में उन्नीस सौ पचासी में फास्ट ब्रीडर टेस्ट रिएक्टर का परिचालन जो है वो किया गया था और इस रिएक्टर में प्लूटोनियम और यूरेनियम मिश्रित कार्बाइड ईंधन का जो है वो प्रयोग किया जाता है। देखिए भारत के निम्न स्थानों पर जो नाभिकीय रिएक्टर केंद्रित हैं वो अक्सर पूछे जाते हैं, जैसे तारापुर कहाँ है? महाराष्ट्र में, नरौरा उत्तर प्रदेश, फिर कैगा कर्नाटक, काकरापारा गुजरात। तो ये सारा जो है वो आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पौधे के कौन से भाग से हल्दी प्राप्त होती है? तो पौधे के तने के भाग से हल्दी प्राप्त होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी तना। याद रखिएगा हल्दी के पौधे का खाने लायक हिस्सा जो है वो प्रकंद होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, कह रहा है कि निम्नलिखित रोगों में से एक जो पानी के प्रदूषण के वजह से नहीं होता है, यहाँ नहीं होता है पूछ रहा है, तो वो हैजा होता है, टाइफाइड होता है, पीलिया होता है, हेपेटाइटिस बी नहीं होता है। हेपेटाइटिस बी जो है वो पानी के प्रदूषण से नहीं होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B hepatitis B. बात बाकी अगर टाइफाइड की बात करते हैं तो यह जो है वो एक जीवाणु जनित रोग है और पोलियो की बात करते हैं तो यह विषाणु जनित रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय मानक समय को सटीक ढंग से दर्शाता है? तो भारतीय मानक समय को सटीक ढंग से दर्शाता कौन है? वो दर्शाता है जीएमटी से वो साढ़े पाँच घंटा आगे है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D GMT plus साढ़े पाँच। देखिए भारत का जो मानक समय है वो इलाहाबाद के पास नैनी से गुजरता है। भारत का मानक समय बोला जाता है साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर को, जो कि जीएमटी से साढ़े पाँच घंटा आगे है। साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर जो है वो पांच राज्यों से होकर गुजरती है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। जीएमटी से अगर आप पूरब आते हैं तो समय बढ़ता है और पश्चिम जाते हैं तो समय क्या होता है, घटता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंडियन ब्यूरो ऑफ माइंस का मुख्यालय कहाँ अवस्थित है? तो इंडियन ब्यूरो ऑफ माइंस का मुख्यालय जो है वो नागपुर में अवस्थित है और इसकी स्थापना जो है वो राष्ट्रीय खनिज नीति सम्मेलन की सिफारिशों के आधार पर एक मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को की गई है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी नागपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पूर्वी तट का सबसे पुराना कृत्रिम बंदरगाह कौन सा है? तो पूर्वी तट का सबसे पुराना कृत्रिम बंदरगाह चेन्नई बंदरगाह है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी चेन्नई बंदरगाह। पारादीप बंदरगाह से ध्यान रखिएगा, पारादीप बंदरगाह उड़ीसा में अवस्थित है। कांडला पोर्ट गुजरात में अवस्थित एक ज्वारीय बंदरगाह है और विशाखापट्टनम की बात करते हैं तो यह भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है।
नेक्स्ट है कि भारत में पहली ब्रिटिश प्रेसिडेंसी की स्थापना कहाँ की गई थी? तो भारत में पहली ब्रिटिश प्रेसिडेंसी की स्थापना सूरत में किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, सूरत में। अंग्रेज और फ्रांसीसी कंपनी जो है वो अपनी पहली फैक्ट्री सूरत में स्थापित किए थे। अंग्रेज का भारत में अंततः तीन प्रेसिडेंसी स्थापित हुआ था, बंगाल प्रेसिडेंसी, बॉम्बे प्रेसिडेंसी और मद्रास प्रेसिडेंसी। फिर रेगुलेटिंग एक्ट आता है और रेगुलेटिंग एक्ट के बाद बंगाल प्रेसिडेंसी को बॉम्बे और मद्रास प्रेसिडेंसी पर सर्वोच्चता जो है वो प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, कह रहा है ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल में शुल्क मुक्त व्यापार कराने का विशेषाधिकार दिया गया था। तो यह जो है वो एक मुगल सम्राट था फर्रुखसियार, वो 1717 में एक शाही फरमान जारी करता है और अंग्रेजों को अनेक व्यापारिक सुविधाएं देता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए 1717 में। आगे है कि बंगाल के किस नवाब ने यूरोपियों की तुलना जो है वो मधुमक्खियों से किया था। तो बंगाल का नवाब जो अलीवर्दी खां था वही कहा था कि यूरोपियों की तुलना जो है वो मधुमक्खियों से है। उनका कहना ये था कि यदि उसको छेड़ा जाए तो वो मतलब काट काट कर मार देगी और अगर नहीं छेड़ा जाए तो वो शहद देगी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A Alivardi. Alivardi Khan जो था वो 1740 से लेकर 1756 तक बंगाल का नवाब रहा था। नेक्स्ट है कि वास्को डी गामा कालीकट में किस वर्ष पहुंचा? तो वास्को डी गामा जो था वो भारत के लिए एक नए मार्ग का पता लगाया था और 17 मई चौदह सौ अंठानवे को कालीकट पे पहुंचा था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी चौदह सौ अंठानवे को। नेक्स्ट है कि सल्तनत की राजधानी के रूप में आगरा की स्थापना किसने किया था? तो आगरा की अधाना, आगरा की जो स्थापना है वो सिकंदर लोदी के द्वारा 1506 में किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A Sikandar Lodi के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि इलाहाबाद की संधि जो है वो किन्होंने निष्पादित की थी? देखिए इलाहाबाद के संधि जो है वो रॉबर्ट क्लाइव, शुजाउद्दौला और शाह आलम के साथ निष्पादित किया गया था। देखिए बक्सर का युद्ध होता है 1764 में, उसकी समाप्ति के बाद रॉबर्ट क्लाइव जो होता है वो अवध के नवाब शुजाउद्दौला और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के साथ अलग अलग इलाहाबाद की संधि करता है। पहली संधि होता है 12 अगस्त 1765 को इलाहाबाद की संधि जो है वो क्लाइव मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के साथ करता है, जिसके तहत अंग्रेजों को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी अधिकार जो है वो प्राप्त हो जाती है। फिर होता है 16 अगस्त 1765 को इलाहाबाद की एक अन्य संधि अवध के नवाब शुजाउद्दौला के साथ होता है, जिसके तहत काड़ा और मणिपुर का क्षेत्र जो है वो अवध से लेकर मुगल सम्राट को दिया गया था। क्लियर है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A Robert Clive, Shujauddaula और शाह आलम। नेक्स्ट है कि राउरकेला इस्पात संयंत्र को लौह अयस्क की आपूर्ति कहाँ से होती है? तो ये क्वेंझर से होती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि स्टेनलेस स्टील बनाने के लिए क्या प्रयोग में लाया जाता है? तो स्टेनलेस स्टील बनाने के लिए समानता क्रोमियम और निकेल का प्रयोग किया जाता है। लौह धातु के साथ निकेल, क्रोमियम और कुछ मात्रा में अगर कार्बन डाल दिया जाता है तो स्टेनलेस स्टील जो है वो तैयार होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, क्रोमियम और निकेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा महाद्वीप जो है वो क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा है? देखिए ऑप्शन में दिया हुआ है अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, यूरोप और उत्तरी अमेरिका। इन चारों में बात कीजिएगा तो अफ्रीका सबसे बड़ा है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए अफ्रीका। लेकिन क्षेत्रफल के अनुसार देखा जाए तो एशिया, फिर अफ्रीका, फिर उत्तरी अमेरिका, फिर दक्षिण अमेरिका, फिर अंटार्कटिका, फिर यूरोप। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि गरीबी हटाओ किस राजनीतिक नेता का नारा था? तो गरीबी हटाओ का नारा जो था वो इंदिरा गांधी के द्वारा दिया गया था। 1971 का जब आम चुनाव हुआ था उसी समय इंदिरा गांधी के द्वारा गरीबी हटाओ देश बचाओ का नारा दिया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A Indira Gandhi. Indira Gandhi जो थी वो 1966 से लेकर 1977 तक प्रधानमंत्री रहती हैं और फिर 1980 से लेकर उन्नीस सौ चौरासी तक प्रधानमंत्री के पद पर रहती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एक संग्रहालय है, उसमें एक लड़का दर्पण के सामने खड़ा होता है और देखता है कि उसके प्रतिबिंब का सिर जो है वो बड़ा है, शरीर साधारण है और पैर छोटे हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि यह दर्पण जो है वो तीन अलग दर्पणों से मिलाकर बना हुआ है जो ऊपर से नीचे इस प्रकार व्यवस्थित है। देखिए आप लोग पढ़े होंगे सबसे पहले अवतल दर्पण। अवतल दर्पण के द्वारा जो प्रतिबिंब होता है वो आभासी, वास्तविक, वस्तु के बराबर, वस्तु से बड़ा और वस्तु से छोटा सभी तरह से बनता है। समतल दर्पण की बात कीजिएगा तो समतल दर्पण के द्वारा सीधा, आभासी एवं वस्तु के बराबर आकार का दर्पण के पीछे उतना ही दूरी पर प्रतिबिंब बन, बनता है जितना सामने वो वस्तु है। और उत्तल दर्पण की बात कीजिएगा तो हमेशा वस्तु से छोटा और आभासी प्रतिबिंब बनता है। तो यही तीनों सीक्वेंस में रखा हुआ है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, अवतल दर्पण, समतल दर्पण और उत्तल दर्पण। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, एक निर्वाचन संविधान सभा के द्वारा भारत के लिए संविधान का निर्माण कराने का प्रस्ताव किया गया था। तो हाँ, 1946 में जो कैबिनेट मिशन योजना है उसी के द्वारा सर्वप्रथम निर्वाचित संविधान सभा के गठन का प्रस्ताव जो है वो किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D, British cabinet delegation के द्वारा। और उसी में 10 लाख की जनसंख्या पर एक प्रतिनिधि चुने जाने का प्रावधान किया गया था। संविधान सभा की जो कुल प्रस्तावित सदस्य संख्या थी वो 389 थी, जिसमें दो सौ बानवे सदस्य जो थे वो विभिन्न प्रांतों से, तिरानवे सदस्य थे देसी रियासतों से और चार सदस्य जो थे वो मुख्य कमिश्नरी वाले प्रांतों से चुने गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33, कह रहा भारत में राजनीतिक शब्दावली में आया राम गया राम की अभिव्यक्ति किसकी व्याख्या के लिए लोकप्रिय हुई थी? तो यह जो हुआ था वो गयालाल के लिए हुआ था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B, Gayalal. Next question कह रहा है कि संविधान में अन्य देशों से उधार लेने की विशेषताओं की आलोचना करते हुए किसने कहा था कि संविधान के मौलिक विचारों के संदर्भ में किसी को भी कोई विशेषाधिकार नहीं है? तो यह किसने कहा था? यह कहा था डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C, doctor B R Ambedkar ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा अनुसार अदा किया जाता है, यह किसने कहा था? तो यह कथन जो है वो के टी शाह की है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, K T Shah ने। देखिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भी एक बात कहे थे नीति निदेशक तत्व के बारे में। उन्होंने कहा था कि भारतीय संविधान का सबसे अनोखा विशेषता है नीति निदेशक तत्व। और संविधान सभा के एक सदस्य थे नसरुद्दीन, उन्होंने यह कहा था कि नीति निदेशक तत्व जो है वो नव वर्ष के प्रथम दिन पास किए जाना प्रस्ताव जैसा है। नीति निदेशक तत्व जो है वो भारतीय संविधान में आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। आगे है कि निम्न में से कौन सा शीत मरुस्थल है आपसे पूछ रहा है। पेंटागोनिया, तो हाँ यही शीत मरुस्थल है। ये पेंटागोनिया रेगिस्तान जो है वो विश्व का पांचवा सबसे बड़ा रेगिस्तान और साथ ही साथ अमेरिका का सबसे बड़ा रेगिस्तान है, जो कि एक शीत मरुस्थल है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है कि किन कार्बनिक यौगिकों के नाम में प्रत्यय अल जुड़ा हुआ है? तो अल किसमें जुड़ा हुआ है? एल्डिहाइड में जुड़ा हुआ है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B, aldehyde. Next question कह रहा है कि एंटीबायोटिक्स के बारे में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है, यह आपसे पूछ रहा है। एंटीबायोटिक्स विषाणुओं के विरुद्ध प्रभावी नहीं होते हैं, ये सही है। एंटीबायोटिक्स जुकाम एवं फ्लू में प्रभावी नहीं होते हैं, ये सही है। एंटीबायोटिक्स के दुष्प्रभाव में चेचक, फाइलेरिया और डिप्थीरिया शामिल हो सकते हैं, ये गलत है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question है कि अजंता की गुफाएं जो है वो कहाँ स्थित है? तो अजंता की गुफाएं जो है वो महाराष्ट्र में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आ, पत्थर की बनी नृत्य करते हुए पुरुष की मूर्ति नटराज जो है वो किस स्थान पर पाई गई है? तो ये जो है वो हड़प्पा से पाई गई है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, हड़प्पा से। भारत का जो प्रथम शहरी सभ्यता है वो हड़प्पा सभ्यता ही है और हड़प्पा सभ्यता का जो समय है वो कार्बन 14 तिथि निर्धारण पद्धति के अनुसार 2350 से लेकर 1750 बीसी जो है वो उसका निर्धारित किया गया है और हड़प्पा सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि बारली लोक चित्रकारी किस राज्य की लोक कला का एक रूप है? तो यह महाराष्ट्र राज्य के लोक कला का एक रूप है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A, Maharashtra. Next है कि किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी हुई है? तो यह बना हुआ है मोहम्मद गोरी के सिक्के पर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A, Mohammad Ghori, जो कि भारत में मुस्लिम राज्य के संस्थापक के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट है कि निम्न में से किसे पूर्ण जागरण काल में चित्रकला का जनक माना जाता है? तो पूर्ण जागरण काल में चित्रकला का जो जनक है वो जियाटो को माना जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, जियाटो को। और दांते से याद रखिएगा, दांते को पूर्ण जागरण का अग्रदूत माना जाता है और पेट्रार्क से याद रखिएगा इनको मानववाद का संस्थापक माना जाता है। ऐसे अगर पूर्ण जागरण की बात करते हैं तो पूर्ण जागरण का प्रारंभ जो है वो इटली के फ्लोरेंस नगर से माना जाता है।
नेक्स्ट है कि फ्रांस में पालरमा नामक संस्था की कितनी संख्या कितनी थी? तो यह थी तेरह। यह एक्चुअली है क्या कि यह एक मतलब न्यायालय के रूप में इसका गठन किया गया था, जो कि राजा जो होता था उसकी निरंकुशता और स्वेच्छाचारिता पर अंकुश लगाने हेतु इस संस्था का गठन जो है वो किया गया था। नेक्स्ट है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में प्रवेश के व्याख्या संरचनात्मक बाधाओं के आधार पर किसने इसे लाइसेंस कोटा परमिट राज कहा है? तो वो चक्रवर्ती राजगोपालाचारी के द्वारा कहा गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D C Rajagopalachari. Next question है क्वेश्चन नंबर 46, कह रहा है निम्न में से कौन सी नदियां जो है वो ज्वार नदमुखी डेल्टा का निर्माण करती हैं? तो भारत में नर्मदा और ताप्ती नदी जो है वो ज्वार नदमुखी का निर्माण करती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी नर्मदा नदी। यहाँ से फिर आगे मैथ्स का क्वेश्चन है, इसका आंसर जो है वो पीडीएफ के लास्ट में अटैच कर दिया गया है और पीडीएफ के लिए आप लोग टेलीग्राम ग्रुप जाके ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ इसका आंसर की और सॉल्यूशन दोनों जो है वो पीडीएफ के लास्ट में अटैच कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53, कह रहा है किसी प्रदेश के अक्षांश को कोणीय दूरी के किस संबंध से अभिव्यक्त किया जाता है? तो किसी प्रदेश के अक्षांश को कोणीय दूरी के संबंध में भूमध्य रेखा को अभिव्यक्त किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए भूमध्य रेखा। नेक्स्ट है कि सिंह का संरक्षण होता है, तो सिंह का संरक्षण जो है वो गिर राष्ट्रीय उद्यान में होता है। गिर का वन जो गुजरात राज्य में अवस्थित है, वही गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात को सासन गिर भी कहा जाता है, जो कि विशुद्ध बब्बर एशियाई शेर का एकमात्र निवास स्थान है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी गिर अभ्यारण्य में। आगे है कि भारत देश का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? तो भारत देश का दक्षिणतम बिंदु है इंदिरा पॉइंट, जो कि बृहत निकोबार द्वीप में स्थित है और इसका पुराना नाम जो था वो पिग्मेलियन पॉइंट था। और भारत की जो सबसे उत्तरी बिंदु है वो इंदिरा कॉल है, जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है। पश्चिमी बिंदु जो है वो गहीर माथा है सरक्रीक गुजरात, और पूर्वी बिंदु जो है वो किबिथू अरुणाचल प्रदेश में है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D Indira point. Next question है क्वेश्चन नंबर 56, कह रहा है निम्नलिखित में से वह राज्य कौन सा है जिसका अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं जो है वो तीन देशों से मिलती है। यह बात कर रहा है अरुणाचल प्रदेश की। अरुणाचल प्रदेश की सीमा जो है वो भूटान, चीन और म्यांमार से जुड़ी हुई है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A Arunachal Pradesh. Next है कि निम्नलिखित में से कौन सा जो है वो दुग्ध प्रोटीन, मिल्क प्रोटीन है? तो मिल्क प्रोटीन है कैसीन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी कैसीन। दूध का रंग जो होता है वो उजला जो होता है वो केसीन प्रोटीन और पीला जो होता है वो कैरोटीन प्रोटीन के कारण होता है। क्लियर है। अगर हम लोग बात लैक्टोजन की करते हैं तो लैक्टोजन जो है वो छोटी आंत से स्रावित होता है और यह लैक्टोज को ग्लूकोज में और ग्लैक्टोज में परिवर्तित कर देता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58, कह रहा है उस प्रथम समर्पित भारतीय खगोलीय मिशन का नाम क्या है जिसका लक्ष्य एक साथ एक्सरे, ऑप्टिकल और यूवी स्पेक्ट्रल बैंड में खगोलीय स्रोतों का अध्ययन करना है। यह बात कर रहा है एस्ट्रो, एस्ट्रोसैट का। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। और एस्ट्रोसैट का प्रक्षेपण जो है वो 2015 में P S L V C thirty की सहायता से किया गया था। नेक्स्ट है कि जीव जो अधिक दूर के संबंधी हैं उनके डीएनए में अधिक अंतर होंगे, इस विचार के आधार पर निर्मित दृष्टिकोण को क्या कहा जाता है? तो इसको आणविक जातिवृत्त कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A. Next question है क्वेश्चन नंबर 60, कह रहा है इनमें से कौन सा भारत का अधिसूचित बायोस्फीयर रिजर्व नहीं है? तो नल्ला माला जो है वो भारत का अधिसूचित बायोस्फीयर रिजर्व नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस पौधे को जड़, तना एवं पत्तियों में विभेदित नहीं किया जा सकता है? तो स्पाइरोगायरा को नहीं किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C spirogyra. Spirogyra जो है वो एक क्लोरोफिल युक्त पाए जाने वाला शैवाल है। नेक्स्ट है कि निम्न में से किस देश के संविधान से संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान जो है वो भारतीय संविधान में अपनाया गया है? तो संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान जो है वो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी ऑस्ट्रेलिया। संविधान के अनुच्छेद 108 में संसद के संयुक्त अधिवेशन की व्यवस्था की गई है। इस संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता जो है वो लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा किया जाता है, लेकिन उनकी अनुपस्थिति में उन लोकसभा उपाध्यक्ष के द्वारा भी किया जा सकता है। संसद का जो संयुक्त अधिवेशन होता है वो साधारण विधेयक या वित्त विधेयक के मामले में ही बुलाई जा सकती है। और ये जो विधेयक है, संशोधन विधेयक जो है, स, मतलब संयुक्त अधिवेशन जो है वो संविधान संशोधन विधेयक और धन विधेयक के संबंध में नहीं बुलाई जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63, कह रहा है निम्न में से किस अनुच्छेद में समान न्याय एवं गरीबों को निःशुल्क विधिक सहायता उपलब्ध कराने का उल्लेख जो है वो किया गया है? तो यह किया गया अनुच्छेद 39 के क्रम में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन जिला जो है वो आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का अध्यक्ष होता है? तो जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का अध्यक्ष जो होता है वो जिलाधिकारी होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, जिलाधिकारी होता है। आप लोग पढ़े होंगे राष्ट्रीय आपदा एक्ट 2005, उसी के अधीन 2006 में राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का जो है वो गठन किया गया था। और राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अध्यक्ष जो होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं। वहीं अगर बात करते हैं राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के, तो राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का जो अध्यक्ष होता है वो मुख्यमंत्री होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65, कह रहा है निर्वाचन तंत्र के रूप में अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति से सुनिश्चित होता है। तो निर्वाचन तंत्र के रूप में अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति से अल्पसंख्यक प्रतिनिधित्व को सुनिश्चित करता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, अल्पसंख्यक प्रतिनिधित्व को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, यह पूछ रहा है। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, ये बिल्कुल सही है। आकस्मिक रिक्ति के दौरान उपराष्ट्रपति भारत के राष्ट्रपति के रूप में कार्य करते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। जब उपराष्ट्रपति भारत के राष्ट्रपति के रूप में कार्य करते हैं तब वह राज्यसभा के अध्यक्ष के रूप में काम करना बंद कर देते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। फिर आगे नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि जब उपराष्ट्रपति भारत के राष्ट्रपति के रूप में काम करते हैं तब वह उपराष्ट्रपति का कार्य उस व्यक्ति द्वारा किया जाता है जिसका नाम वो प्रधानमंत्री के परामर्श से करते हैं, ये गलत है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर जो होगा वो होगा option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर 67, कह रहा है कि निम्नलिखित में से वो व्यक्ति कौन है जो अनुच्छेद 143 के अधीन किसी मामले को सलाहकारी राय के लिए भारत के उच्चतम न्यायालय को भेज सकते हैं। यह बात कर रहा है भारत के राष्ट्रपति जो हैं वो अनुच्छेद 143 के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय से विशेष स्थिति में सलाह मांग सकते हैं, लेकिन राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय जो है वो सलाह देने के लिए बाध्य नहीं है। साथ ही साथ राष्ट्रपति भी उच्चतम न्यायालय की राय को मानने के लिए बाध्य नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, भारत के राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि शासन की एकात्मक पद्धति का लाभ क्या है। तो शासन की एकात्मक पद्धति का लाभ है दृढ़ राज्य की स्थापना करना। देखिए एकात्मक शासन प्रणाली केंद्रीकृत शासन प्रणाली होती है जिसमें कि केंद्र के पास सभी शक्तियां जो है वो समाहित होती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, दृढ़ राज्य। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 69, कह रहा है केंद्रीय मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव कहाँ प्रस्तुत किया जा सकता है। तो अविश्वास प्रस्ताव केवल लोकसभा में पारित किया जाता है और सर्वप्रथम जो अविश्वास प्रस्ताव था वो पंडित जवाहरलाल नेहरू के विरुद्ध में लाया गया था उन्नीस में जे कृपलानी के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, केवल लोकसभा में। नेक्स्ट है कि प्रश्न में कौन सा विकल्प जो है वो नीचे दिए गए शब्दों का सार्थक क्रम दर्शाएगा। तो सार्थक क्रम अगर बात करते हैं दर्शाने की तो सबसे पहले आबादी, फिर बेरोजगारी, फिर निर्धनता, फिर रोग और फिर मृत्यु। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D. Next question कह रहा है सूची एक और सूची दो को मिलाना है आपको। एक साइड मापक यंत्र दिए गए हैं और दूसरे साइड मापे जाने वाली राशियों की बात कही गई है। थर्मामीटर की अगर बात करते हैं तो इससे तापमान मापते हैं, बैरोमीटर की बात करते हैं तो इससे दाब मापते हैं, वोल्टमीटर की बात करते हैं तो वोल्टता मापते हैं और लैक्टोमीटर की बात करते हैं तो दूध की शुद्धता मापते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 81, कह रहा है कि वायु में प्रचकी क्रिकेट बॉल के दोलन की व्याख्या की जा सकती है। तो यह जो है वो बर्नौली के प्रमेय के आधार पर किया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, बर्नौली के प्रमेय के आधार पर। बर्नौली के नियम के अनुसार तरल की कुल ऊर्जा का आयतन के अनुपात में कुल योगफल जो है वो नियत रहता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत में जनसंख्या के अनुसार तीसरा एवं क्षेत्रफल में बारहवां राज्य है, तो ये बात कर रहा है बिहार का। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी बिहार। क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा राज्य राजस्थान, जनसंख्या के दृष्टिकोण से सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश। बिहार का जो क्षेत्रफल है वो भारत के क्षेत्रफल का 2.86% है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में लिच्छवी गणराज्य के द्वारा स्थापित किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। आगे कह रहा है उस बौद्ध ग्रंथ का नाम बताइए जिसमें त्रिभुजों के लिए नियमों का उल्लेख है। देखिए त्रिपिटक की संख्या जो थी वो तीन थी, सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। सुत्त पिटक की रचना जो है वो प्रथम बौद्ध साहित्य में आनंद द्वारा किया गया था और सुत्त पिटक में बुद्ध के उपदेशों का वर्णन है। विनय पिटक की रचना जो है वो उपाली के द्वारा किया गया था और विनय पिटक में संघ के आचरण और नियमों का उल्लेख किया गया है। और अभिधम्म पिटक की रचना तृतीय बौद्ध संगति में किया गया था और अभिधम्म पिटक में बुद्ध के दार्शनिक विचारों का संलग्न किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी विनय पिटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 85 कह रहा है निम्न में से किस संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा राष्ट्रीय आपात के संदर्भ में आंतरिक अशांति शब्द के स्थान पर सशस्त्र विद्रोह शब्द रखा गया। यह बात कर रहा है चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के द्वारा हुआ है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। अगर बात करते हैं इकतालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1976 की, तो इसके द्वारा राज्य लोक सेवा आयोग और संयुक्त लोक सेवा आयोग के सदस्यों की आयु जो है वो 60 से बढ़ाकर बासठ वर्ष किया गया। इकतीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की बात करते हैं तो इसके द्वारा लोकसभा सीटों की संख्या 525 से बढ़ाकर 545 किया गया। और बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर की बात करते हैं तो इसको तो लघु संविधान ही कहा गया है और इसके तहत प्रस्तावना में तीन नए शब्द भी जोड़े गए थे, समाजवादी, पंथ निरपेक्षता और अखंडता। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि जनगणना 2011 के अनुसार जनसंख्या घनत्व के आधार पर केंद्र शासित प्रदेशों को घटते हुए क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो सबसे ज़्यादा है दिल्ली का पहले नंबर पे होगा, फिर होगा दूसरे नंबर पे आ जाएगा चंडीगढ़, तीसरे नंबर पे आ जाएगा आ, आ, हाँ पहले नंबर पे दिल्ली का है, फिर उसके बाद दूसरे नंबर पे चंडीगढ़ का है, फिर तीसरे नंबर पे पुडुचेरी का है और लक्षद्वीप का है चौथे नंबर पे। तो इसका सीक्वेंस जो हो जाएगा वो एक तीन चार दो हो जाएगा, यानी अच्छा हाँ यहाँ ये वाला सीक्वेंस में दिया हुआ है, मतलब ये सही है से अरेंज कीजिएगा तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, पहले दिल्ली, उसके बाद चंडीगढ़, उसके बाद पुडुचेरी और उसके बाद लक्षद्वीप। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 87। एक साइड देश दिए हैं, दूसरे साइड राष्ट्रीय खेल के नाम दिए गए हैं। ऑस्ट्रेलिया का होगा क्रिकेट, संयुक्त राज्य अमेरिका का होगा बेसबॉल, स्पेन का होगा साढ़ों की लड़ाई बुल फाइटिंग और जापान का होगा जूडो।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है हुमायूं का मकबरा कहाँ स्थित है? हुमायूं का मकबरा दिल्ली में, जहांगीर का मकबरा लाहौर में, बाबर का मकबरा काबुल में, औरंगजेब का मकबरा औरंगाबाद में, अकबर का मकबरा सिकंदरा में, शाहजहां का मकबरा आगरा में, ठीक है, और बहादुर शाह जफर का मकबरा रंगून में। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 89, कह रहा है निम्न में से कौन सा युग्म जो पेयर जो है वो गलत है, यह आपसे पूछ रहा है। नील का उपहार मिस्र सही है, पवित्र भूमि फिलिस्तीन सही है, साधुराज जापान ये गलत है, क्योंकि साधुराज जो हर्मिट किंगडम है वो दक्षिण कोरिया को कहा जाता है, ना कि जापान को। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question है क्वेश्चन नंबर 19, कह रहा है एपेक से संबंधित कौन सा कथन सही है? एपेक का मतलब होता है एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉरपोरेशन। तो कह रहा है इसकी स्थापना वर्ष 1989 में हुई थी, सही है। उन्नीस सौ संतानवे में रूस, वियतनाम तथा पेरू को सदस्यता मिल जाने के बाद इसकी सदस्य संख्या 21 हो गई, ये तो बिल्कुल सही है, लेकिन उन्नीस सौ संतानवे नहीं बल्कि उन्नीस सौ अंठानवे में मिला था, तो इसलिए ये दूसरा गलत हो गया। फिर कह रहा है जून उन्नीस सौ बानवे में बैंकॉक की बैठक के पश्चात सिंगापुर में इसके सचिवालय की स्थापना की गई, ये भी सही है। तो यहाँ एक और तीन सही है, दूसरा गलत है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर 91, कह रहा है सुमेलित करने के लिए भारत के प्रथम निर्वाचन आयुक्त की अगर बात करते हैं तो ये थे सुकुमार सेन। भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष की बात करते हैं तो ये थे जीवी मावलंकर। भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति की अगर बात करते हैं तो ये थे सर्वपल्ली राधाकृष्णन। और भारत के प्रथम महान्यायवादी की अगर बात करते हैं तो ये थे M C Setalvad. Next question कह रहा है क्वेश्चन नंबर 92, कह रहा है निम्नलिखित युग्मों में से कौन सुमेलित नहीं है, यह पूछ रहा है। एक साइड रोग के नाम दिए गए हैं और दूसरे साइड औषधि के नाम दिए गए हैं। मलेरिया सिंड्रियम सही है, कैंसर नेक्सवार सही है, पोलियो ओपीवी ये गलत है। देखिए यहाँ औषधि का नाम दिया गया है, पोलियो की औषधि ओपीवी नहीं है, ओपीवी पोलियो की वैक्सीन है, इसीलिए ये गलत है। फिर कह रहा है कुष्ठ रोग डीओटीएस ये सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, केवल तीन जो है वो सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 93, कह रहा है स्वतंत्रता संग्राम के दौरान हुई घटनाओं को कालानुक्रम रूप में व्यवस्थित कीजिए। जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919, उसके बाद भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ 1942, ध्वज सत्याग्रह हुआ 1923 और असहयोग आंदोलन 1920 से लेकर 1922। तो इसको आप सही से अरेंज कीजिएगा तो आपका सही आंसर होगा वो होगा option number B. Next question कह रहा है कि सेबी से तात्पर्य है, सेबी का फुल फॉर्म होता है securities and exchange board of India, जिसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है। इसकी स्थापना 12 अप्रैल 1988 को किया गया था, लेकिन इसको वैधानिक दर्जा जो है वो 30 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B, securities and exchange board of India. Next question कह रहा है कि सरहुल नृत्य जो है वो किस राज्य से संबंधित है? तो सरहुल नृत्य झारखंड से संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B, Jharkhand. Andhra Pradesh से आप याद रख सकते हैं कुचिपुड़ी, तमिलनाडु से याद रख सकते हैं भरतनाट्यम और उड़ीसा से याद रख सकते हैं ओडिसी।
नेक्स्ट है कि भारत में साहित्य के क्षेत्र में श्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार जो है वो प्रदान किया जाता है? तो यह किया जाता है भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार। प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है वो 1965 में जी शंकर कुरूप को दिया गया था और अंग्रेजी भाषा में अगर पूछा जाए तो अमिताभ घोष को दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 97, कह रहा है भारत में प्रभावी साक्षरता दरें जो हैं वो किससे परिगणित की जाती हैं? तो इसका मतलब होता है कि सात वर्ष की आयु से ऊपर की जनसंख्या। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, सात वर्ष की आयु से ऊपर की जनसंख्या। भारत का जो साक्षरता दर है वो 74.04% है। बिहार सबसे कम शिक्षित है और केरल सबसे ज़्यादा शिक्षित राज्य है। नेक्स्ट कह रहा है कि वस्तुओं के निर्यात और आयात के संतुलन बैलेंस को के रूप में संदर्भित किया जाता है, तो इसको व्यापार संतुलन के रूप में संदर्भित किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, व्यापार संतुलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी ने अपनी आत्मकथा मूल रूप में लिखी। तो महात्मा गांधी अपनी आत्मकथा मूल रूप में गुजराती में लिखे थे। उनकी आत्मकथा था सत्य के साथ मेरे प्रयोग, माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ शीर्षक के साथ प्रकाशित हुआ था। गांधी जी का जन्म जो है वो 2 अक्टूबर 1869 में हुआ। उनके द्वारा कुछ लिखी गई पुस्तक है मेरी जीवन कथा, राम नाम, मेरे सपनों का भारत, दक्षिण अफ्रीका के सत्याग्रह का इतिहास, बापू की सीख, ये सब जो है वो उनके द्वारा कुछ लिखी गई पुस्तकें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 100, कह रहा ऑटो हॉन ने अणुबम परमाणु बम का खोज जो है वो निम्न सिद्धांत के आधार पर किया था। तो ये जो है वो नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर किया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। इसका अगर आप लोगों को pdf चाहिए तो pdf के लिए वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से आप जाकर टेलीग्राम ग्रुप या WhatsApp Group join कर सकते हैं। वहाँ जो आएगा उसको ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ इसका pdf जो है वो प्रोवाइड करवा दिया गया है। Thanks for watching.